Assalamu alaikum students आज हम अपने Business Intelligence Track का पहरा lecture शुरू करते हैं कि Business Intelligence क्या है और इसकी धरुरत क्यों पेशाती है तो Business Intelligence एक ऐसी activity है जिसमें हम मुख़िलिफ किसम के software tools यूज करते हैं Companies के raw data को analyze करने के लिए ठीक है और इस सारे प्रोसेस में हम लाइक डेटा माइनिंग ऑनलाइन एनलेटिकल प्रोसेसिंग है क्यूरिंग है और रिपोर्टिंग यह चीज़ें हम यूज करते हैं क्यूंकि हर ऑर्गनिजेशन खाव चोटी हो या बड़ी हो इसके पास काफी रॉड डेटा मुझूद ह होता है और यह डेटा टाइम के साथ साथ बढ़ता जाता है इसकी आप एक्जेम्पल ले सकते हैं जिस तरह आप फोन कॉल्स करते हैं केंप्यूटर यूज करते हैं क्रेटर कार्ड यूज करते हैं शॉपिंग के लिए या कोई भी ट्रॉस्पोर्टिशन लाइक कारें हैं यह सारी चीजों का डेटा स्टोर होता है जैसे कार किसी भी टर्मिनल से गुजरती है और लाइक टूल प्लाजा तो वहां पर उसको चेकिन करना पड़ता है ठीक है तो वह सारी सारी जो इंफ्रमेशन है वह इन दी फॉर्म आफ राव डेटा वो सेव होती जा रही है ठीक है तो एंड अफ तर डे लाइक एक वीक में या एक मंत के बाद हम अगर यह देखते हैं कि कितनी चोटी गाड़ी गुजरी हैं कितनी बड़ी गाड़ी गुजरी है यहां से और उसके मताबिक हमने डिसीजन लेने हों कि इस सड़क को कितनी देर के बाद दोबारा हमें रिबीड करना पड़ेगा इस पर ट्रैफिक की कंजप्शन कितनी जाद है तो इन सारी चीजों के जो सुलूशन है वो हम बिजनस इंटेलिजेंस में डूनते हैं और इसके अलाबा बिजनस इंटेलिजेंस लाइक फाइनांस हेल्थ केयर किंजूमर प् काफी ज़्यादा एरिया में यूज हो रही है अगर कोई भी कंपनी चाहती है कि उसकी जो करेक्ट डिसीजें करें और प्रेशनल एफिशेंसी कॉस्ट रिडिक्शन और रिपोर्ट और जो रिडूस रिस्क है इसके बारे में अगर वो केर करना चाहती है तो उसको चाहिए नहीं कि वह बेहिए कि वह बिस इंटलिजेंस इंपलेमें अपने होगें तो इसमें क्या होता है कि हम लोग देख रहे हुत आ कि टेली ओम कंपी काकेज हमें फ्रॉंप कर रही होती है यूजर को पाकेज को कई से बड़ा चलता है कि कौन से पाकज हम ने किस एरिये में मैं किस एरिये में कौन सा पैकेज नहीं देना वो क्या करते थे जब यूज़र कोल कर रहे होते हैं सारी के सारे जो जो डेटा है जो इनकी कॉल्स हैं जो ट्रैफिक है वो सारी सेव होती जा रही है ठीक है और बहुत बड़ी मिगदार में बहुत बड़ी जो उनसका पूरा जो टेटे उह हैं उता है वह काफी मिक्दार में जम्रों होता जारहा है ठीक है पर वो उसको अनलाई करते हैं और देखते हैं कि स्क्री प्र्वर्ट गया है है, तो अगर नेट्वर्क ट्राफिक ट्रेफिक पीक पीक वो मुख्रिक किसम के पैकेज़ लोगों को देते हैं ताकि लोग उस टाइम पे उनको यूज करें और वो जो उनकी क्यूंकि इनकी जो इंफरसेक्टर है वो अलड़ी बिच्छा हुआ है जितनी टेलीकॉम लाइन्स हैं जो भी इनका सैट पो अलड़ी लगा हुआ है तो वो वो उसको यूटिलाइज करना चाहते हैं ताकि जिस टाइम पे ट्राइफिक कम होती है उस टाइम पे पैकेज उफर करते हों वो सारी सारी चीज़ें उनको कैसे पता चलती है क्योंकि वो उनने बिजनेस इंटेलिजेंस जो फ्रेमवर्क है वो उनने इंप्लिमेंट किया गिसी तरह टेलीकॉम जो अमारा हेलस सेक्टर है उसमें भी ऑड़ी सक्सेप्लि यूज ओती हो रही है उसमें ऑ जिसमें ये देखा जाता आप फारसेंपल वन-थाब फाल इंट लाएक हॉस्पीटल से रहा हो और हम यह देखना चाते हैं कि हुस्पीटल यह देखना चाता अइवरों के वो किन एईरियाज में वो बाकि हॉस्पिटल से अच्छा है और पिर डा Bhag去了 से अच्छा नहीं और कहां सब्कार काम करनाँ स्वालियोगिए ताके कुं कि कम बी पुरी हो जाये तो आइक वो ऊस फिटल में doctors कितने हैं उसमें जो medicine की कितनी हैं उसमें bed कितने हैं बाकि hospitals में क्या facilities हैं जो हमारा hospital है इसमें कौन से facilities काम है हम क्या चीज़ कौन कौन से हम decisions लें तो हमारा hospital है वो भी जो बाकि hospital हम थे अच्छे लेवल पर आ जाए ठीक है तो इन सारी चीज़ों के जो answers है वो सारे भी आई हमें देती है ठीक है तो होता कि है जब हम यह सारे जो raw data यह जितनी भी चीज़ें हम करते यूज करते जा रहे हैं phone calls और और यह transportation यह सारी के सारी चीज़ें और और एरो प्लेंस यह इन सारी यह सारी सारे चीज़ें हमें raw data देती है ठीक है और इन सारे raw data को हम पहले collect करते हैं फिर इसको analyze करते हैं फिर इसको visualize करते हैं डिफरेंट रिपोर्स की शकल में पाई चार्ट की शकल में ताके एक हमें जो हमारी जो raw data उसकी हमें एक विजुलाइज position उसकी हमें नजर आए ठीक है तो और भी इसके लावा बुत्रे किसम के जो questions हैं फार जेंपल हम यह कहते हैं कि जो win rate कंपनी कुछ कुछ आती है कि वो इसका जवाब ले कि जो उनका win rate है वो low क्यूं है कौन कौन से एरिया में जो company की product है वो सबसे ज्यादा यूज हो रही है कौन से एरिया में company की product कम यूज हो रही है ठीक है फिर उसके इलावा हम यह देखना जाते हैं कि कि हुई इस परफॉर्मिंग sales representative ठीक है और इन सारे questions का जो answer है वो हमें within second मिल जाए तो यह तभी possible हो सकते है अगर हम BI implement करें ठीक है तो इसके different इसमें tools and techniques हैं जो हम लोग use करेंगे और उनको stepwise आगे लेके चलेंगे ठीक है कैसे हमने data क्लेक्ट करना है कैसे हमने data को integrate करना है analyze करना है फिर उनको किस तरह में की reporting करनी है end user को कौन कौन सी हमने चीजें दिखानी है कौन सी चीजें उसको नहीं दिखानी ठीक है और मतले किसम के इसमें हमें और रिपोर्स हैं different types के हम इसके अंदर रिपोर्स और डिजाइन करेंगे और डिफेंट के टैश बोर्ड्स हैं स्कॉर कार्ड्स हैं फिर इसके अनलेसिस एरिया के अंदर हम हम और अनलेसिस करेंगे इसका ठीक है जिसमें हम क्यूट्स मुल्टि डैमेंशनल एक्स्प्रेशन और सारी चीजें हम अपने आने वाले लेक्शर में पढ़ेंगे तो इस कोर्स का फ्लो कुछ ऐसा होगा कि सबसे पहले हम हम टी-सक्वेल क्यूरी के बारे में पढ़ेंगे ठीक है हमें सबसे पहले जो क्यूरीज है वो हमें लिखनी है नहीं चाहिए वेल परफॉर्म्ड क्यूरीज जो वेल अप्टुमाइज हों उसके इलावा जब यह सेक्शन हमारा क्लियर हो जाएगा जब हम सारी यह चीज़ के बारे में पढ़ेंगे टैविलो रिपोर्स हैं मैट्रिक्स हैं ट्रिल्डोन रिपोर्ट्स हैं सब रिपोर्ट्स हैं ठीक है काफी इसके अंदर काफी बड़ा एरिया यह भी और इसके बाद जब हमारा रिपोर्टिंग का सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद किस तरह करना है कि मुतलिफ डिमेंशन के अंदर हमने अगर कुछी अपने फेक्ट को देखना हो तो उसके लिए हम कौन-कौन से टूल्स यूज करेंगे और पिरनकर रिजट्स हम कैसे शो करेंगे हमारे क्लाइंट्स को ताकि वो अच्छा पॉपर एक डिसिजन लें अपने के प्रविए से फिर एनड्ma हम कुछ एरिया है हिस्सार जो है वह अपने को स्का इंटिक्ठिशन सर्विस्जिस के उपर भी हम लगाएंगे किस तरह हमने डिटे को क्लेक ट्रमनेदे को क्लीन करना है ठीक है पिस तरह हमने उसको डोड करना तो इस तरह हम इंशाला यह सारे यह बी आई का एक कंप्रीट ट्रैक है और हम इंशाला इसको स्टार से लेके एंड तक लेके चलेंगे और और इंशाला अमीद है कि आप इसमें काफी कुछ सीखेंगे और वो लोग जो अपना केरियर बी एई में स्टार्ट करना चाते हैं तो उनके लिए काफी फाइदा मन पोस्ट होगा तो इंशाला अगले लेक्षर में आपसे मुलकात होगी तब तक के लिए अलाफिस